नमस्कार किसान भाइयों, the कृषि चौपाल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज इस वीडियो में हम आपको बीटी कपास की एम आर सी सत्तर सत्रह किस्म के बारे में जानकारी देंगे। इस किस्म की क्या विशेषता है और इसकी उपज कितनी है, इसमें कौन कौन से कीटों और बीमारियों का प्रकोप नहीं होता है, ताकि अपने क्षेत्र के अनुसार सही किस्म का चुनाव करके बीटी कपास की फसल से अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकें। इसलिए यदि आप कपास की खेती करते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखें और इस किस्म के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करें, ताकि यदि यह किस्म आपके क्षेत्र के हिसाब से अच्छी हो तो आप इसे लगाकर बीटी कपास से अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकें। इसके अलावा कपास की किसी और किस्म के बारे में यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं या आपके मन में कोई सवाल है और आप कोई जानकारी पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम आपको जल्द से जल्द आपके सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करके हमारा मनोबल ज़रूर बढ़ाएं और वीडियो को अपने जानकार किसान भाइयों तक शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक इस जानकारी को पहुंचाने में हमारा सहयोग करें। यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो लाल रंग का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास के घंटी के निशान को भी दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी और जानते हैं कि बीटी कपास की एम आर सी सत्तर सत्रह किस्म के बारे में। किसान भाइयों, यह एक अधिक उपज देने वाली संकर किस्म है। यह किस्म चित्तदार सुंडी, अमेरिकन सुंडी तथा गुलाबी सुंडी के अलावा तंबाकू वाली सुंडी के प्रति भी अवरोधी है, यानी कि इस किस्म पर तंबाकू वाली सुंडी का भी प्रकोप नहीं होता है। अब यदि बीमारियों की बात की जाए तो यह किस्म पत्ता मरोड़ बीमारी के प्रति अन्य किस्मों की अपेक्षा अधिक अवरोधी है। इस किस्म का रेशा भी लंबा होता है। रेशे की लंबाई लगभग बत्तीस मिलीमीटर होती है। और अब यदि इसकी पैदावार की बात करें तो इस किस्म की औसत पैदावार पच्चीस से तीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक है। अच्छी पैदावार के लिए बुआई करते समय पौधों के बीच और कतारों के बीच उचित दूरी रखें, अन्यथा पास-पास में बीज की बुआई करने से पौधों को फैलने के लिए पर्याप्त स्थान नहीं मिलेगा और कपास की पैदावार पर गलत प्रभाव पड़ेगा। इसलिए बुआई करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो किसान भाइयों, आज की जानकारी कैसी लगी इसके बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक देखते रहें the कृषि चौपाल। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।